आज हम बनाएंगे साबुदाने के वड़े ज़ की बहार से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट होंगे आज हम इसे एक स्पेशल एंग्रीडिन के साथ बनाने वाले और जिस इंग्रीडियों को और नहीं डालता है और जिस वज़े से उनके जो वड़े हैं वो जादा OI LI हो जा तो चलिए इंग्रीडिन्स दिख लेता है सबसे पहले हम बाउल में साबुदाना ले लेंगे जो कि हमने एक गंड़ा बिगो के रखा था यह हमने मीडियम साइस की साबुदाने लिया है आप चाहें तो छोटे साइस की भी ले सकते हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे बॉइल्ड मैश्ट पटेटो अगर बनाते वक्त आपको आपका जो मिक्शर है वो ड्राय लेगे तो आप इसमें और भी आलू एड़ कर सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स जीरा नमक स्वादनिसार अब हम इसमें एड़ करेंगे कटीवी प्यास हरी मिर्च और हरा धनिया अब हम इसमें एड़ करेंगे रोस्टेट पीनर्स जो कि हमने मिक्सी में दर दर कर लिया था अब हमारा चावल आटा जो कि हमारा स्पेशल इंग्रीडियन्ट है चावल आटे से यह होगा कि आपको जो बड़ा है वो क्रिस्पी बनेगा और कम अब हम इसे मिक्स कर लेंगे अब ध्यान रखें कि प्याज आपको ज्यादा भी नहीं डालनी है और बारी काट के डालनी है वरना यह फट जाएंगे इसे आपको अच्छी तरीके से मैश करते हो मिक्स करना है अब हम एक कढ़ाई में ओईल गरम करेंगे हमारे वड़े को तलने के लिए अब हम वड़े बना लेंगे वड़े बनाते वक्त आप अपने हाथों में ओईल लगा सकते हैं ताकि यह आपके हाथों में चिपके ना आप चाहें तो कोई सा भी शेप बना सकते हैं अब हमेने फ्राय कर लेंगे हमेने गोल्डेन ब्राउन होने तक फ्राय करेंगे क्वाल ख害 आइवाल्य फ्राय हो चुकें तो अब मैंदेन रहेंगे निकाल लेंगे और सर्फ करेंगे हमारे साबुदाने बड़े एकदम रेड़ी हैं तो आप चाहें तो इन्हें पुदीना की चटनी या फिर सॉस के साथ सर्फ कर सकते हैं आप इन्हें जरूर ट्राय करिए क्योंकि मॉंसुन के टाइम में चाहे के साथ बहुत लजी सब्सक्त